नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru 2.0 पर। दोस्तों अभी आप देख रहे हैं साइंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। ये प्रैक्टिस सेट पेपर फ्री है, पूरा देखिए, चेक करिए क्या इसमें जो क्वेश्चन मैंने पूछे हैं वो आपसे सारे बनते हैं। अगर बनते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बनते हैं तो याद कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा। चैनल पर रोज ग्यारह बजे साइंस की लाइव क्लास होती है, आप लाइव क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री लाइव है। अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा, फ्री वीडियो है, आपके दोस्त ज़रूर देखेंगे। और ध्यान से सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जब भी क्लास अपडेट हो तो। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, कैल्प प्राप्त होता है, कैल्प किससे प्राप्त होता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो समुद्री शैवाल से कैल्प प्राप्त होता है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए किस कण की जरूरत पड़ती है? यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए किस कण की जरूरत पड़ती है? तो न्यूट्रॉन की जरूरत पड़ती है। ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा सी, यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए न्यूट्रॉन की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी पिंड को 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो क्या होगा? तो यदि किसी पिंड को 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पृथ्वी पर वह कभी वापस नहीं लौटेगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? तो लेमिनेरिया नाम के शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर लेमिनेरिया इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पहले रेडियो सक्रियता शब्द का प्रयोग किसने किया था? सबसे पहले रेडियो सक्रियता शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो हेनरी बेकरेल जी ने, ऑप्शन नंबर ए, सबसे पहले रेडियो सक्रियता शब्द का प्रयोग किया था, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? तो भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल 24 घंटे होता है। ऑप्शन नंबर 24 घंटे इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गलगंड रोग से बचा जा सकता है, कुछ समुद्री खरपतवार खाने से इसका इलाज होता है, क्योंकि इन समुद्री खरपतवारों में किसकी मात्रा प्रचुर होती है जिससे गलगंड घेंघा रोग दूर हो जाता है? तो इसमें प्रचुर मात्रा होती है किसकी? आयोडीन की। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, आयोडीन की प्रचुर मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, रेडियो कार्बन काल निर्धारण किसकी आयु का आकलन करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? रेडियो कार्बन काल निर्धारण किसकी आयु का आकलन करने के लिए प्रयोग करते हैं? तो रेडियो कार्बन काल निर्धारण जो है जीवाश्म की आयु का आकलन करने के लिए प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, इनमें से क्या रेखीय बल के संरक्षण के आधार पर काम करता है? तो इनमें से रेखीय बल के संरक्षण के आधार पर जो है जेट इंजन काम करता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, सरगासो समुद्र का नाम किसके कारण पड़ा? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। सरगासो समुद्र का नाम किसके कारण पड़ा? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वहां पर मिलने वाली शैवाल जिसका नाम सरगासो है, उन शैवाल के कारण समुद्र का नाम भी सरगासो पड़ा। तो राइट आंसर हो जाएगा शैवालों के कारण, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। पृथ्वी की आयु का आकलन कैसे करते हैं? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए? पृथ्वी की आयु का आकलन कैसे किया जाता है? तो पृथ्वी की आयु का आकलन यूरेनियम डेंटिंग विधि से करते हैं। ऑप्शन नंबर यूरेनियम डेंटिंग विधि प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर काम करती है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वॉशिंग मशीन जो है किस सिद्धांत पर काम करती है? तो अपकेंद्रण के सिद्धांत पर वॉशिंग मशीन काम करती है। ऑप्शन नंबर अपकेंद्रण इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाइड्रा की स्रावी कोशिकाओं में कौन सा सहजीवी शैवाल मिलता है? क्या उत्तर हो जाएगा? हाइड्रा की स्रावी कोशिकाओं में कौन सा सहजीवी शैवाल मिलता है? तो यूक्लोरेला, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। हाइड्रा की स्रावी कोशिकाओं में यूक्लोरेला सहजीवी शैवाल मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? वह प्रणाली क्या कहलाती है जो प्रागैतिहासिक पदार्थों का काल निर्धारण करने के लिए विघटन नाभिकता का प्रयोग करती है? तो वह प्रणाली कहलाती है कार्बन काल निर्धारण। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, जो प्रागैतिहासिक पदार्थों का काल निर्धारित करने के लिए विघटन नाभिकता का प्रयोग करती है, कार्बन काल निर्धारण कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस प्रक्रिया के कारण अलग हो जाती है? तो जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो अपकेंद्रीय बल के कारण, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, उसमें दूध से क्रीम अलग हो जाती है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? अपकेंद्रीय बल। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? क्या उत्तर हो जाएगा? शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो सेलुलोज की बनी होती है शैवालों की कोशिका भित्ति, ऑप्शन नंबर सेलुलोज सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक रेडियोधर्मी पदार्थ की आधी आयु चार महीने की है, इस पदार्थ का तीन चौथाई भाग नष्ट होने में कितना समय लगेगा? तो तीन चौथाई भाग नष्ट होने में आठ महीने का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर आठ महीने इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, कोई साइकिल सवार किस लिए मोड़ पर घूमते हुए, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर किसी मोड़ में घूमता है तो क्या होता है? तो कोई साइकिल सवार साइकिल चलाते हुए अगर किसी मोड़ पर घूमता है तो वो अपने आप को अंदर की ओर झुका लेता है। राइट आंसर हो जाएगा अंदर की ओर झुका लेता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, शैवाल विज्ञान में किसका अध्ययन करते हैं? तो नाम से ही पता चल रहा है हमें, शैवाल विज्ञानों में शैवाल का अध्ययन करते हैं। अच्छा, इस विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? कमेंट बॉक्स में अगर आपको पता है आंसर तो बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेडियोधर्मी पदार्थ का आधा जीवन काल 70 दिन का है, उस पदार्थ का एक ग्राम कितने दिन बाद में 0.25 ग्राम रह जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा रेडियोधर्मी पदार्थ का आधा जीवन काल जो है 70 दिन का है, उसी पदार्थ का एक ग्राम जो है 140 दिन के बाद में 0.25 ग्राम रह जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है आपके सामने, स्वचालित वाहनों में द्रवचलित ब्रेकों का इस्तेमाल किस नियम का सीधा अनुप्रयोग है? तो स्वचालित वाहनों में द्रवचलित ब्रेकों का सीधा इस्तेमाल पास्कल के नियम के कारण होता है। राइट आंसर हो जाएगा। हाइड्रोलिक ब्रेक किसके सिद्धांत पर काम करते हैं? पास्कल के नियम के सिद्धांत पर काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आलू में मोजेक रोग किसके कारण होता है? आलू में मोजेक रोग किसके कारण होता है? तो आलू में मोजेक रोग विषाणु के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी रेडियोधर्मी पदार्थ की मात्रा दोगुना कर दी जाए तो रेडियोधर्मी क्षरण की दर क्या होगी? तो यदि किसी रेडियोधर्मी पदार्थ की मात्रा दोगुनी कर जाए तो रेडियोधर्मी क्षरण की मात्रा अपरिवर्तित रहेगी। जिस दर से क्षरण पहले हो रहा था उसी दर से होगा, क्षरण में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब एक चल वस्तु की गति दुगनी की जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब एक चल वस्तु की गति दुगनी की जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जंतुओं में होने वाले फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होते हैं? तो जंतुओं में होने वाले फुट एंड माउथ रोग जो है विषाणु के कारण उत्पन्न होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विघटन नाभिक वस्तुओं में किससे विघटन नाभिक वस्तुओं को किसके बने पात्र में रखते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो रेडियो सक्रिय जो भी जो वस्तुएं होती हैं उनको किसके पात्र में रखते हैं? तो उनको पीबी प्लम्बम शीशे से बने पात्र में रखते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है इनमें से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से गतिज ऊर्जा किसमें नहीं होती है? तो खिंचे हुए धनुष में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, खिंचे हुए धनुष में गतिज ऊर्जा नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा चेचक रोग जो है विषाणु के कारण होता है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है निम्न में से कौन एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेडियो एक्टिव तत्व इनमें से कौन सा नहीं है? तो जर्कोनियम नहीं है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इनमें से रेडियो एक्टिव तत्व जर्कोनियम नहीं है। अगला प्रश्न है आपके सामने, जब हम रबड़ के गद्दे वाली सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में क्या पाया जाता है? तो ऐसे पदार्थ में स्थितिज ऊर्जा पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, स्थितिज ऊर्जा पाई जाती है। तो दोस्तों ये था साइंस का प्रैक्टिस सेट पेपर। क्या स्कोर रहा? अगर आप अपना स्कोर शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर शेयर करें। चैनल पर अगर आप इसी प्रकार से वीडियो पर डे प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे रोज के वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
वीडियो फ्री है, अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा, आपके दोस्त भी ज़रूर पसंद करेंगे वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।